नमस्ते, जय हिंद साथियों, आप तमाम दोस्तों का आपके अपने YouTube channel success platform 2591 पे स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, बिहार एसएससी की तैयारी के लिए कंटिन्यू सेट प्रैक्टिस इस चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। और इस वीडियो में आपको सेट नंबर 19 जी का जी के जी एस जितने भी प्रश्न होंगे उसको सॉल्व करेंगे। और अगर आपने कोई भी वीडियो मिस किया है किसी भी सेट प्रैक्टिस को, तो आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ सभी वीडियो आपको एक साथ मिल जाएंगे। आप वहाँ से उन सेट को आप लगा सकते हैं या वीडियो को देख सकते हैं। इसके बाद अगर आप चैनल के साथ पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और बेल आइकन को ऑन करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को वहाँ से क्या करेंगे, ऑन कर लेंगे, ताकि जब भी कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए शुरुआत करते हैं सेट नंबर 19 का पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न है कि अंतिम शुंग शासक की हत्या उनके मंत्री वासुदेव ने की थी, जिसे आगे चलकर डैश वंश की स्थापना की। तो कण्व वंश की स्थापना हुई थी। अंतिम शुंग शासक जिसकी हत्या हुई थी, ठीक है, उसके मंत्री वासुदेव ने की थी। वासुदेव ने इसके क्या किया था, कण्व वंश की स्थापना की थी, शुंग शासक, अंतिम शुंग शासक की हत्या कर की, ठीक है। इस वासुदेव के द्वारा शुंग वंश के अंतिम शासक जो कि आपका देवभूति थी, उसकी हत्या की गई थी और उसके बाद कण्व वंश की स्थापना की थी। इससे पहले अगर बात करें तो यह जो है शुंग वंश का संस्थापक जो था वह पुष्यमित्र शुंग था। पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की थी और इसने भी मौर्य वंश के अंतिम शासक, मौर्य वंश के अंतिम शासक जो कि बृहद्रथ था, ठीक है ना, अंतिम शासक, अंतिम शासक बृह बृहद्रथ था और इसकी हत्या की गई थी पुष्यमित्र शुंग के द्वारा। और इस बृहद्रथ की हत्या करने के बाद पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की थी। साथियों, वीडियो के दौरान आपको थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आएगा, चूँकि साउंड है आस पड़ोस में थोड़ा सा साउंड हो रहा है तो उसका इफेक्ट आएगा। चूँकि हम लोग वीडियो में रुक नहीं सकते हैं, हंड्रेड प्लस सेट प्रैक्टिस का टारगेट है, अगर यहाँ से रुकेंगे तो प्रैक्टिस अधूरा रहेगा ना, चूँकि बहुत सारे आगे हम लोगों को टास्क कंप्लीट करने हैं, तो थोड़ा सा साउंड के लेके थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होगा तो उसे आप एडजस्ट कर लेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित में से किस सूक्ष्म जीव के कारण साइट्रस कैंकर होता है? किस सूक्ष्म जीव के कारण? तो यह है जीवाणु। जीवाणु के कारण जो है वह साइट्रस कैंकर होता है। ऑप्शन नंबर साथियों यहाँ से सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यह जो साइट्रस कैंकर है नींबू के सबसे महत्वपूर्ण रोगों में से एक रोग होता है। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, भारत के संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सम्मिलित नहीं है? कौन से शब्द शब्द का उसमें जिक्र नहीं किया गया है? तो उसमें न्याय, संप्रभुता और बंधुता का जिक्र है, जबकि पूंजीवादी का जिक्र उसमें नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ये हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, संविधान की बात कर रहे हैं तो आपको यह पता होना चाहिए कि हमारा संविधान जो है उसका निर्माण कब किया गया था। तो संविधान जो बनकर तैयार हुआ था आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, और इसे लागू कर दिया गया 26 जनवरी 1950 को। 26 जनवरी 1950 से यह प्रभावी हो गया, लागू हो गया। संविधान को बनने में कुल कितने लगे थे? दो वर्ष ग्यारह माह और 18 दिन का समय लगा था। संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर। प्रश्न संख्या चार, चौथे नंबर प्रश्न में कह रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत में नोटबंदी की घोषणा किस वर्ष की थी? उनके द्वारा साथियों नोट नोटबंदी की घोषणा की गई थी 2016 में। ठीक है, ऑप्शन नंबर साथियों डी यहाँ से हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। और इस नोटबंदी में नरेंद्र मोदी ने 500 के जो पुराने नोट थे और इसके साथ साथ हज़ार रुपया का नोट था, उस करेंसी को क्या किया गया था, बंद कर दिया गया था और उसके जगह पर 500 का नया नोट, 500 का नया नोट और 2000, 2000 का नोट क्या किया गया था, जारी किया गया था, नोट जारी किया गया था, किया गया था। ठीक है, और यह नोटबंदी थी आपका 8 नवंबर 2016 को, 8 नवंबर 2016 को डिनोमिनेटाइजेशन किया गया था, नोटबंदी की गई थी। चलिए, इससे पहले भी अंग्रेज सरकार के द्वारा एक बार 1946 में हुआ था और उसके बाद आज़ादी के बाद 1978 में भी नोटबंदी हो चुका था। आप दोनों डेट को भी याद रख सकते हैं। 1946 में जो कि उस समय भारत स्वतंत्र नहीं हुआ था, उस समय भी नोटबंदी हुआ था और उसके बाद 1978 में, ठीक है, 1978 में भी ऐसा किया गया था। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या पाँच, हसदेव और जोंक नदियाँ भारत के किस राज्य में पाई जाती है? देखिए, नदियाँ पाई नहीं जाती है, है ये तो कोई जीव नहीं है जो पाई जाएगी, वैसे पाई जाए पाई जाती है यह वर्ड बेहतर नहीं है, किस राज्य में है, ऐसा प्रश्न होना चाहिए था। तो यह साथियों छत्तीसगढ़ में है। हसदेव और जोंक नदियाँ जो है वो भारत के छत्तीसगढ़ राज्य में बहने वाली नदियाँ हैं। यह महानदी की एक प्रमुख जो है सहायक नदी है। महानदी छत्तीसगढ़ तथा उड़ीसा अंचल की सबसे बड़ी नदी है। प्रश्न संख्या छः, कौन से भारतीय कप्तान सबसे तेज 12000 वनडे रन बनाने वाले क्रिकेटर बने? उन्होंने 2020 में यह उपलब्धि हासिल की। ऐसा करने वाले बने हैं Virat Kohli, option number D, जिन्होंने सबसे तेज गति से वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में 12000 रन पूरे किए हैं। इससे पहले कुल पाँच बल्लेबाज और हैं जो ऐसा कर चुके हैं। एक आपके सचिन तेंदुलकर आएंगे, एक आपके सचिन तेंदुलकर हैं, तेंदुलकर है, एक आपका रिकी पोंटिंग है, रिकी पोंटिंग है, एक आपके जयसूर्या है, तीसरा एक ये, दो ये, तीसरा जयसूर्या है, सनत जयसूर्या, ठीक है। आपके चौथे में कुमार संगकारा है, एक क्रम नहीं है, मतलब एक नाम लिख रहे हैं। इन लोगों के द्वारा बारह हज़ार ओडीआई रन पूरे किए गए, संगकारा है ना। उसके बाद पांचवा है आपके महिला, एम फॉर महिला, जयवर्धने, जयवर्धने। इन लोगों ने क्या किया है, बारह हज़ार रन ओडीआई में पूरे किए हैं और यह जो है विराट कोहली छठे बने हैं और तेज गति से पूरे करने वाले पहले बल्लेबाज बने हैं, सबसे तेज गति से बारह हज़ार रन पूरे करने वाले। सबसे पहले अगर पूछा जाए कि बारह हज़ार वनडे इंटरनेशनल रन किसने पूरा किया, तो वह सचिन तेंदुलकर के द्वारा पूरा किया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सेवन, प्रश्न संख्या सेवन, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कोहेनूर, ठीक है, जिसको कोहिनूर हीरा कहते हैं, और शाहजहां के जड़ित, शाहजहां के रत्न जड़ित मयूर सिंहासन को छीन लिया था। देखिए यह सिया, यह छीना गया था नादिर शाह के द्वारा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। शाहजहां को यह हीरा जो है वह मीर जुमला के हाथों से प्राप्त हुआ था और शाहजहां ने इसे तख्त ए ताउस, जिसको मयूर सिंहासन कहते हैं, उसमें क्या किया गया था, जरवा दिया था, लगवा दिया था। सत्रह सौ उनचालीस में, सत्रह सौ उनचालीस में नादिर शाह, जिसको ईरान के नेपोलियन के नाम से जाना जाता है, उसने मुगल बादशाह पर आक्रमण किया, भारत के जो मुगल बादशाह हैं उन पर आक्रमण किया और कोहिनूर हीरा के साथ साथ मयूर सिंहासन को भी लेके चला गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या आठ, युद्ध क्षेत्र में अपने दुश्मनों पर जीत का जश्न मनाने के लिए नागालैंड की जो चांग जनजाति है कौन सा नृत्य करती है? उसके द्वारा चांगलो नृत्य किया जाता है। क्योंकि चांग जनजाति है तो चांग नृत्य ही करेगी, तो चांगलो नृत्य किया जाता है, दुश्मनों पर जीत का जश्न मनाती है। जब जब वह दुश्मन से युद्ध में जीते हैं तो इस युद्ध के जश्न के युद्ध युद्ध के जीत के जश्न में इनके द्वारा चांगलो नाम का नृत्य किया जाता है। प्रश्न संख्या नौ, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम है। ड्यूटेरियम और ट्रिटियम क्या है? यह एक हाइड्रोजन के समस्थानिक होते हैं। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या दस, कोलकाता में साल्ट लेक के स्टेडियम का नामकरण किसके नाम पर किया गया है? इसका नामकरण जो है वह स्वामी विवेकानंद के नाम पर किया गया है, कोलकाता में स्थित साल्ट लेक स्टेडियम का नाम। अब इसका नाम विवेकानंद भारतीय युवा स्टेडियम हो गया है और यहाँ बैठने की क्षमता के आधार पर एशिया का चौथा सबसे बड़ा स्पोर्ट्स स्टेडियम बना है।
प्रश्न संख्या ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में लिंग अनुपात प्रति एक हज़ार पुरुषों की तुलना में महिलाएं एक हज़ार से अधिक है? हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या ज़्यादा है, ऐसा कहाँ पे है? केरल में। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर है, हो जाएगा। अगर 2011 की जनगणना के संदर्भ में बात करें तो कई सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे 2011 के जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व तो आपका बिहार का हो जाएगा, लिखेंगे नहीं बोलते जाएंगे। और सबसे कम जनसंख्या घनत्व तो अरुणाचल प्रदेश का हो जाएगा। अरुणाचल प्रदेश में सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर 2011 के जनसंख्या जनगणना के अनुधार पर आधार पर ऐसा बताया जाता है, एक रिपोर्ट है। और सर्वाधिक जनसंख्या की बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार तो उत्तर प्रदेश की हो जाएगी। सबसे कम जनसंख्या आपका सिक्किम का रहेगा। सबसे ज़्यादा लिंगानुपात केरल में है और सबसे कम लिंगानुपात हरियाणा में है। ऑप्शन बी हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तब तक आप वीडियो को शेयर कर दीजिए और इसे लाइक कर दीजिए। 1845 से 46 ईस्वी की अवधि के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध। पहला आंग्ल सिख युद्ध जो था वह सिख समुदाय और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच 1845 से 1846 के आसपास लड़ा गया था और इसमें पंजाब के फिरोजपुर के पास इस युद्ध को लड़ा गया था। इसमें सिख संप्रदाय की हार हुई थी और ब्रिटिश कंपनी का जम्मू कश्मीर पर इसे युद्ध के दौरान जम्मू कश्मीर पर क्या हो गया था? जम्मू कश्मीर पर आधिपत्य हो गया था, अधिकार हो गया था। आधिपत्य कहिए अथवा अधिकार कहिए, हो गया था इसी युद्ध के दौरान, इसी युद्ध के कारण। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तेरह, निम्नलिखित में से कौन सा जहरीला पौधा नहीं है? इसमें से कौन सा जहरीला पौधा नहीं है? तो पार्थेनियम, नेडियम, ओलिडियर, ओलियडर और ड्रेसिना, ये सब क्या है? एक जहरीला प्लांट है, है ना। और यह केलोट्रोपस जो है, कैलोट्रोपस, वह आपका जहरीला पदार्थ नहीं है, जहरीला सॉरी पौधा नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन एक बार साथियों चेक करते हैं, कहीं मिस्टेक तो ना हो गया, ठीक है। अगर यहाँ पे बात करें, हाँ, पार्थेनियम, नोरियम, ओलिंडियर और कैलोट्रोपस मिस कर रहे थे थोड़ा सा, चूँकि पढ़ा था पकड़ में आ गया। इसका आंसर साथियों सी होगा। सी जो है यानी कि ड्रेसिना, ड्रेसिना जो है वह जहरीला पौधा नहीं है। चलिए प्रश्न संख्या चौदह। कभी कभी साथियों अगर मिस हो जाए और रह जाए जिसे मैं ना पकड़ पाऊँ क्लास के दौरान, तो कोई बात नहीं, आप कमेंट जरूर करेंगे। जैसा कि एक पिछले वीडियो में सेट नंबर सत्रह में ट्वेंटी नाइन नंबर प्रश्न में मेरे से मिस्टेक हुआ था, और वो मिस्टेक नहीं था साथियों, ब्लंडर था। चूँकि मैसूर का जब भी आपका जिक्र आता है तो आप मैसूर से सीधे लिंक कर सकते थे, मैं वहाँ पे आगे बढ़ता चला गया तो वो मेरे से मिस्टेक हुई, इसके लिए सॉरी। मैसूर का जब भी आएगा तो टीपू सुल्तान का जिक्र तो ऐसे ही आ जाएगा, रंगपट्टनम की संधि ऐसे ही आएगी, तो उसका आंसर क्या होना था?
ऑप्शन नंबर शायद बी होना था और मैंने सी बताया था और वो भी उसका डिस्क्राइब भी कर दिया था। चूँकि अंग्रेज़ के द्वारा जब प्लासी का युद्ध हुआ था, फिर उसके बाद बक्सर का युद्ध हुआ था, तो प्लासी के युद्ध से उसका वर्चस्व स्थापित हुआ था और, और यहाँ बक्सर का जब युद्ध हुआ था तो वह पूर्णतः क्या हुआ था, अंग्रेज़ों के अधिकार में चला गया था, उसकी स्थिति बहुत बेहतर हो गई थी। लेकिन यहाँ मैसूर का जिक्र था सेट नंबर सत्रह का प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन में, तो उसमें साथियों वहाँ पे रंगपट्टनम की संधि के द्वारा मैसूर पर क्या हो गया था, अधिकार, उसी रंगपट्टनम के युद्ध में जो हुआ था उसी के दौरान। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है, मिस्टेक्स होते रहते हैं, लेकिन आप उसे सुधार सकते हैं। अगर आप वीडियो कंप्लीट देखेंगे तो वहाँ पे जब भी आपको कोई भी मिस्टेक नज़र आएगा तो आप उसे कमेंट कर सकते हैं, इससे आपका भी बेहतर होगा और भी जितने ऑडियंस, जितने भी साथियों स्टूडेंट देख रहे हैं तो उससे उन्हें भी इससे हेल्प मिलेगी। तो आप जिसने यह कमेंट किया था, गैलेक्सी करके कुछ था, तो उनको बहुत बहुत साथियों धन्यवाद, ताकि आपने हमारा सहयोग किया। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह, ज्ञानपीठ पुरस्कार पहली बार किस वर्ष में प्रदान किया गया था? इसे पहली बार जो है उन्नीस सौ पैंसठ में मलयालम लेखक थे शंकर कुरूप, उन्हें यह अवार्ड दिया गया था, पुरस्कार दिया गया था शंकर कुरूप को, जो कि क्या थे, मलयालम लेखक थे, मलयालम लेखक थे, और उन्हें ही पहली बार यह ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्नीस सौ पैंसठ में प्रदान किया गया था। प्रश्न संख्या पंद्रह, भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चार बी डैश से संबंधित है, किससे संबंध है इसका? दहेज हत्या से। ठीक है, यानी कि दहेज हत्या कैसे होगा, मान लीजिए उसकी हत्या होने से पूर्व वह महिला क्या हो, दहेज के लिए प्रताड़ित रहती हो या उसे प्रताड़ित किया जाता रहा हो, उसके बाद इसकी हत्या हुई हो, तो यह जो भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चार बी है उसका संबंध इसी दहेज हत्या से संबंधित है। प्रश्न संख्या सोलह, चिल्का झील जो कि भारत की सबसे बड़ी खारी पानी की झील है, किस राज्य में स्थित है? तो यह उड़ीसा में पड़ता है चिल्का झील, जो कि भारत की सबसे बड़ी खारी पानी की झील है। प्रश्न संख्या सत्रह, और इसे साथियों भारत का सबसे बड़ा लेगून भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक खिलजी राजवंश के द्वारा बनवाया गया था? तो साथियों अलाई दरवाजा की अगर बात करें, इस अलाई दरवाजा का निर्माण जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया था, है ना। अलाई दरवाजा अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। ठीक है साथियों, यहाँ पे लिख देते हैं जलालुद्दीन अलाउद्दीन, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ठीक है, अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो है वह आ, कौन सा स्मारक बनाया गया था? अलाई, अलाई दरवाजा का निर्माण कराया गया था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अट्ठारह, अठारह नंबर प्रश्न में कह रहा है कि उन्नीस सौ अड़सठ में भारत सरकार के द्वारा प्रदत्त साहित्य अकादमी अध्येतावृत्ति पाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? वह पहले व्यक्ति थे एस राधाकृष्णन। एस राधाकृष्णन जो है उनको उन्नीस सौ अड़सठ में भारत सरकार के द्वारा प्रदत्त साहित्य अकादमी उन्नीस सौ अड़सठ में दिया गया था। प्रदत्त साहित्य अकादमी अध्येतावृत्ति पाने वाले प्रथम व्यक्ति थे, इस अवार्ड से उन्हें सम्मानित किया गया था। प्रश्न संख्या उन्नीस, अगस्त 2020 में केंद्र सरकार ने ट्रांसजेंडर व्यक्तियों अधिकारों का संरक्षण है, इस अधिनियम 2019 की धारा डैश के द्वारा प्रदत्त अधिकारों का प्रयोग करके ट्रांसजेंडर लोगों के लिए राष्ट्रीय परिषद का गठन किया है। प्रश्न फिर से पढ़ लीजिए, कह रहा है कि अगस्त 2020 में केंद्र सरकार ने ट्रांसजेंडर व्यक्तियों अधिनियम 2019 की धारा किसके तहत प्रदत्त अधिकारों का प्रयोग करके ट्रांसजेंडर लोगों के लिए राष्ट्रीय परिषद का गठन किया है? तो गठन का प्रावधान किया गया है अधिनियम 2019 की धारा 16 के माध्यम से। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या 20, महानबी डिब्बा का ऐतिहासिक महत्व निम्नलिखित में से किस राजवंश से जुड़ा हुआ है? इसका संबंध साथियों विजयनगर से है। विजयनगर साम्राज्य जो है वह 1336 में संगमा राजवंश के दो भाई हरिहर राय बुक्का और राय के द्वारा, हरिहर राय, हरिहर और बुक्का का आप जिक्र सुनते होंगे, हरिहर और बुक्का, ठीक है, तो यही थे हरिहर राय और बुक्का राय, इन्हीं के द्वारा स्थापित किया गया था विजयनगर साम्राज्य को, है ना। और इनके राजा ने 310 वर्ष तक शासन किया। यह वर्तमान में हम्पी है, इसे ही वर्तमान में हम्पी कहा जाता है। तो फिलहाल इसका आंसर क्या बनेगा साथियों? आपका ऑप्शन नंबर डी है करेक्ट आंसर, महानबी डिब्बा। ऐतिहासिक महत्व निम्नलिखित में से किस राजवंश से? तो विजयनगर से, और इसे वर्तमान में हम्पी के भी नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या 21, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति मृत्युदंड को क्षमा कर सकते हैं? किस कैसा ऐसा अधिकार दिया गया है राष्ट्रपति को ताकि वो मृत्यु को भी क्षमा प्रदान कर सकते हैं? ठीक है, यानी कि किसी भी सजा को अगर मृत्युदंड भी अगर मिला हुआ है, मृत्युदंड, तो उसे क्या कर सकते हैं? माफ़ कर सकते हैं। यह राष्ट्रपति कर सकते हैं, और वह जो है अनुच्छेद बहत्तर के माध्यम से। ठीक है, भारतीय संविधान का जो भाग पाँच है अनुच्छेद बहत्तर, उसके अनुसार राष्ट्रपति को प्राणदान कहिए अथवा क्षमादान कहिए, यह प्रदान करने की शक्ति प्राप्त है। प्रश्न संख्या बाईस, डैश के जंगलों में पाए जाने वाले चमकीले हरे रंग के सांप की एक नई प्रजाति खोजी गई है। ठीक है, और इसका नाम सालाजार एस्लिथेरिन के नाम पर रखा गया है। तो पूछा गया है यह कहाँ पे, किस जंगलों में, डैश के जंगलों में यह पाया गया है अथवा खोजा गया है? तो यह आंध्र प्रदेश के जंगलों में पाया जाता है। सांपों की एक नई प्रजाति मिली है, इसकी खोज की गई है और इसे, इसका नाम सालाजार एस्लिथेरिन के नाम पर रखा गया है।
प्रश्न संख्या 23, निम्नलिखित में से कौन बिहार की पहली महिला उप मुख्यमंत्री बनी है? बिहार के बारे में साथियों पूछा जा रहा है, तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? Renu Devi, option number A. अगला प्रश्न है साथियों, प्रश्न संख्या 24, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 कानूनी रूप से लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत ग्रामीण आबादी के डैश तक हिस्से को सब्सिडी वाले खाद्यान्न प्राप्त करने का अधिकारी, अधिकार देता है। प्रश्न को एक बार फिर से पढ़िए, लंबा प्रश्न है। कह रहा है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम जो 2013 था वह कानूनी रूप से लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत ग्रामीण आबादी के डैश तक के हिस्से को सब्सिडी वाले खाद्यान्न प्राप्त करने का अधिकार प्रदान करता है। तो कुल जो साथियों वो 75% ग्रामीणों को यह अधिकार प्रदान है। किसके लिए? सब्सिडी वाले खाद्यान्न प्राप्त करने का अधिकार कुल 75% लोगों को, जो कि ग्रामीण, ग्रामीण जो है उनको यह अधिकार प्राप्त है। प्रश्न संख्या 25, कार्बन मोनोऑक्साइड के बारे में इनमें से कौन सा कथन गलत है, कौन सा स्टेटमेंट गलत कहा गया है? यह वाहनों द्वारा उच्च स्तर पर उत्पादित होती है, तो वाहन से निकलते हैं, ठीक है, कल कारखानों से भी निकलते हैं। यह रक्त की ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता को कम कर देता है, क्योंकि क्या करता है, हीमोग्लोबिन में जो है यह मिल जाता है और वह क्या करता है, ऑक्सीजन आपूर्ति में बाधा उत्पन्न करता है, तो सही बात है। यह जीवन रक्षक गैस नहीं साथियों, जीवन रक्षक नहीं है, यह जीवन को क्या करता है, समाप्त कर सकता है, मृत्यु तक हो जाती है इस गैस से। यह पेट्रोल और डीजल जैसे ईंधन के अधूरे दहन से उत्पन्न होती है। हाँ, कंप्लीट दहन नहीं हो पाता है, इनकम्प्लीट होता है जलन दहन उसका, तो इसी कारण से यह उत्पन्न होता है। तो डी भी सही है, एकमात्र ऑप्शन नंबर सी हमारा गलत हो जाएगा और वहीं इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। विभिन्न प्रकार के हिंदू विवाहों में उस विवाह को क्या कहते हैं जिसमें एक युवती और उसका प्रेमी अपनी इच्छा से विवाह कहते हैं? यह पूछा जा रहा है हिंदी विवाहों में उस विवाह को, विभिन्न प्रकार के हिंदू विवाह है उसमें साथियों इसे गंधर्व विवाह के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यह विवाह जो है, यह विवाह जो है वह वैदिक काल में देखा, देखा जाता था, वैसे तो वर्तमान में भी है। तो वैदिक काल में जब कोई भी युवती युवक अपनी इच्छा से, कोई भी लड़का लड़की अपनी इच्छा से विवाह करते हैं, उस विवाह को गंधर्व विवाह के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या 27, कालानुक्रम के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले आएगी? कौन सा घटना यहाँ पे सबसे पहले आएगी? तो उसको एक काल के हिसाब से जो जो पीरियड ऑफ टाइम है, किस समय में घटित हुआ था, उसके हिसाब से आपको अरेंज करना है। यहाँ पे प्रश्न में क्या कह रहा है, सबसे पहले, ठीक है, सबसे पहले मात्र एक है। देखिए सिकंदर की मौत, जो कि यहाँ पे बहुत सारा हर्षवर्धन का राज्यारोहण, शक युग का आरंभ, गुप्त युग का आरंभ, ये सब जो हुआ था, तो सिकंदर जो है वह जो है मौर्य, सिकंदर और चंद्रगुप्त मौर्य क्या थे, एक दूसरे के समकालीन थे, उन्हीं के टाइम के पीरियड थे। तो सिकंदर जो है सबसे पहले सिकंदर की मौत की यहाँ पे चर्चा होगी, तो 27 का आंसर ए होगा। आखिर ये होगा कब, तो 323 में सिकंदर की मृत्यु जो है 323 ईसा पूर्व में बेबीलोन में इसकी मृत्यु हुई थी, बेबीलोन में, बेबीलोन में इसकी मृत्यु हुई थी। यह घटना सबसे पहले हुई, हुई थी। उसके बाद हर्षवर्धन का कार्य है, मौर्य वंश, मौर्य वंश की अगर बात करें तो उसका सबसे अंतिम शासक बृहद्रथ था, उसकी हत्या होगी तो फिर आपका शुंग वंश की स्थापना होगी। फिर शुंग वंश का अंतिम शासक जो है देवभूति की हत्या होगी तो फिर कण्व वंश की स्थापना होगी। इस तरीके से जाएगा तो आगे बहुत सारा जाएगा, लेकिन यह सबसे पहले इस घटनाक्रम में आपका सिकंदर का मौत होगा 323 ईस्वी में बेबीलोन, जो कि सबसे पहले घटित हुआ था। प्रश्न संख्या 28, निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि तरंग की एक विशेषता नहीं है? कौन सी इसकी एक विशेषता नहीं है? आयाम, आवृत्ति, चाल। ध्वनि की विशेषता है, उसमें चाल होगी नहीं भाई, साउंड में, ध्वनि में आयाम भी होगा, आवृत्ति भी होगी, कंपन भी होगा उसमें। संपीड़न की अगर बात करें तो यह उसमें नहीं होता है, ठीक है, संपीड़न इसकी विशेषता नहीं है। संपीड़न का अर्थ होता है सिकुड़ना, तो ऐसा इसमें घटित नहीं होता है, तो हमारा option number C correct answer बनेगा। प्रश्न संख्या 29, बंगाल की दीवानी किस वर्ष ईस्ट इंडिया कंपनी को हस्तांतरित हुई थी? तो यह हस्तांतरित किया गया था 1765 में, ठीक है, 1765 में बंगाल में जब 1764 का बाईस अक्टूबर, 22 अक्टूबर 1764 का युद्ध हुआ था, बक्सर का युद्ध, उसके पास, उसके बाद जो है बंगाल में द्वैध शासन, ठीक है, जो कि कब हुआ था, इसके बाद ही बक्सर के युद्ध के बाद द्वैध शासन पद्धति लागू की गई। और इसी के आधार पर जो दीवानी है वह दीवानी अधिकार जो है ईस्ट इंडिया कंपनी को प्रदान कर दिया गया। इसी के बाद साथियों इलाहाबाद की शायद भी संधि हुई थी, जैसा कि मुझे याद है, आप एक बार देख लेंगे। फिलहाल इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 30, बाल गंगाधर तिलक को वैलेंटाइन सिरोल के द्वारा, चिरोल नहीं है साथियों, ये चिरोल नहीं होगा, वैलेंटाइन सिरोल, वैलेंटाइन सिरोल के द्वारा डैश के रूप में वर्णित किया गया है। तो इन्हें भारतीय अशांति का जनक कहा जाता है, ऐसा कहा नहीं जाता है। वैलेंटाइन सिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति के जनक के रूप में बताया है। प्रश्न संख्या 31, द इनसाइडर इस नामक से, इस शीर्षक के नाम से पुस्तक के लेख लेखक निम्नलिखित में से कौन है? किस किस लेखक ने द इनसाइडर नामक शीर्षक से एक पुस्तक को लिखा है? तो साथियों यह है P V Narasimha Rao. Option number D हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बत्तीस, हुड़का बॉल डैश में प्रचलित एक नृत्य रूप है। देखिए यह डांस का है, हुड़का बॉल, और यह जो डांस है यह आपका उत्तराखंड में देखने को मिलता है। उत्तराखंड राज्य में कृषि कार्य के समय एक लोकगीत और लोक नृत्य किया जाता है जिसको हुड़का बॉल के नाम से जाना जाता है। इसमें क्या होता है, दो लोग यानी कि युगल रहते हैं, इसमें युगल जोड़ा रहता है और यह इस नृत्य को करते हैं। प्रश्न संख्या तैंतीस, भारत के जनसांख्यिकी इतिहास में किस वर्ष को महान विभाजक वर्ष या the year of the great divide के नाम से जाना जाता है? किसे जाना जाता है? इसका आंसर हो जाएगा 1921। क्योंकि ऐसा इसलिए क्योंकि 19 में जनसंख्या वृद्धि दर कम व मृत्यु दर अधिक रही थी और इसे the year of the great divide के नाम से जाना जाएगा। भारत में जो पहली जनगणना अठारह सौ बहत्तर में हुई थी और किसके कार्यकाल में हुई थी? लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में, लॉर्ड मेयो के द्वारा करवाया गया था अठारह सौ बहत्तर में। प्रश्न संख्या थर्टी फोर, चौंतीस नंबर प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन फाओ ने वर्ष डैश में कश्मीर के केसर विरासत को वैश्विक रूप से महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणाली घोषित किया गया है। तो यह घोषित किया गया है साथियों 2011 में। संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन जो कि फाओ है, ठीक है, फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन बोला जाता है, उसके द्वारा 2011 में कश्मीर का जो केसर, केसर विरासत है उसको वैश्विक रूप से महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणाली घोषित किया गया है। प्रश्न संख्या 35, किस प्रकार की मिट्टी में पानी की अधिकतम मात्रा बनी रहती है, यानी कि कुछ समय तक क्या होता है उसमें रहता है, ठीक है, हार्ड नहीं रहता है, पानी की मात्रा उसमें बनी रहती है, तो यह हो जाएगी चिकनी मिट्टी। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें जल ग्रहण की अधिक क्षमता पाई जाती है। प्रश्न संख्या 36, 1955 से पूर्व निम्नलिखित में से किस बैंक को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था? तो यह था आपका साथियों, यह था भारतीय state bank. State bank of India की स्थापना जो है 1955 में की गई थी, 1955 में। इससे पूर्व जो है यह इंपीरियल बैंक के नाम से जाना जाता था। इंपीरियल बैंक की स्थापना जो है वह 7 जनवरी 1921 को हुई थी, ठीक है। बैंक ऑफ इंडिया की अगर बात करें भारत में अंग्रेजी के काल में, जब अंग्रेजों का शासन था, चूँकि भारत तो आपको उन्नीस सौ सैंतालीस में ना आज़ाद हुआ था, उससे पहले अंग्रेजों का शासन हुआ करता था, तो उस शासन के दौरान उसी के समय में 27 जनवरी 1921 को इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। और जब स्वतंत्र भारत में की बात करें उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, तो 1955 में, ठीक है ना, इसी का नाम बदल करके क्या कर दिया गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से इसकी नाम इसका स्थापना हुआ। और यह गोड़े, गोरेवाला समिति के सिफारिश पर किया गया था। गोरेवाला समिति के सिफारिश पर इसका नाम जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में इसको कन्वर्ट कर दिया गया था 1955 में। प्रश्न संख्या 37, निम्नलिखित में से कौन सा देश तेरहवें पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा? अब साथियों करेगा कि कर लिया है, जाहिर सी बात है इसकी मेजबानी भारत के द्वारा की गई वर्ल्ड कप में, और भारत क्या हुआ था, उपविजेता बना था, उपविजेता, उपविजेता बना था, और विजेता आपका ऑस्ट्रेलिया था, विजेता आपका ऑस्ट्रेलिया था। मेजबानी भारत के द्वारा किया गया था। और इसमें player of the tournament Virat Kohli, sorry player of the series है ना, हाँ टूर्नामेंट भी कह सकते हैं उसको, और player of the match final match में ट्रेविस हेड रहे थे। चलिए अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 38, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का नगर पत्तन बंदरगाह शहर नहीं है? कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का जो है बंदरगाह शहर नहीं है? अब देखिए साथियों, लोथल गुजरात में पड़ता है तो वह तो बंदरगाह शहर है, बालाकोट आपका बंदरगाह है, खीरसारा बंदरगाह है, लेकिन राखी गढ़ी की अगर बात की जाए, ठीक है, तो यह सिंधु घाटी सभ्यता का एक पुरातत्विक स्थल है, बंदरगाह नहीं है। और यह साथियों हरियाणा में है। राखी गढ़ी कहाँ पड़ता है? हरियाणा में, ठीक है। और यह जो है साथियों वह बंदरगाह नहीं है। प्रश्न संख्या 39, डिंगको सिंह का संबंध किस खेल से है? देखिए डिंगको सिंह का संबंध यह एक साथियों मुक्केबाज है, इनका संबंध मुक्केबाजी से है और यह मणिपुर के रहने वाले हैं। यह जो है इनका संबंध मणिपुर से है। इनके द्वारा उन्नीस सौ अंठानवे में, उन्नीस सौ अंठानवे में जो एशियाई खेल हुआ था उसमें गोल्ड मेडल जीता गया था, उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था उन्नीस सौ अंठानवे में एशियाई खेलों में। और उन्नीस सौ अंठानवे में अर्जुन पुरस्कार और 2013 में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा जा चुका है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या फोर्टी, फोर्टी नंबर प्रश्न में कह रहा है कि इन्हीं चोस है ना, इन्हीं चौस बोला जाता है। 23 अभ्यास 24 अप्रैल 2023 से 4 मई 2023 तक भारत और किस देश के बीच आयोजित किया जाएगा? इसका आयोजन जो है भारत और ग्रीस के मध्य आयोजित किया जाएगा इस युद्धाभ्यास की, और इसमें इसका आयोजन 24 अप्रैल 2023 से 4 मई 2023 के मध्य किया जाएगा। और किया जाएगा ना इस साथियों, वो तो प्रश्न जो पूछा था उस समय किया जा चुका है। प्रश्न संख्या 41, H S B C India के ब्रांड इन्फ्लुएंसर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? देखिए प्रश्न कह रहा है कि H S B C India के ब्रांड इन्फ्लुएंसर के रूप में किसका, किसको नियुक्त किया गया है? तो यह बने हैं आपके सबसे पसंदीदा क्रिकेटर में से एक Virat Kohli. Option number A हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 42, निम्नलिखित में से किस शहर में महाराष्ट्र का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय स्कूल स्थापित किया जाएगा? महाराष्ट्र का, ठीक है, दुनिया का नहीं कह रहा, महाराष्ट्र का सबसे बड़ा इंटरनेशनल स्कूल की स्थापना जो है वह पुणे में की जाएगी। वेलिंगटन कॉलेज 170 साल पुरानी विरासत के साथ यूके के शीर्ष स्कूलों में एक है, है ना। सितंबर 2023 में शुरू होने वाला शैक्षणिक वर्ष के साथ पुणे में एक के ट्वेल्व स्कूल की स्थापना की जाएगी। प्रश्न संख्या 43, कौन सा राज्य कुछ क्षेत्रों में पानी की कमी के समाधान के लिए जल बजट को अपनाने वाला पहला राज्य बन गया है? ऐसा करने वाला पहला राज्य जो है वह केरल बना है। प्रश्न संख्या 44, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में कृषि उत्पादन विभाग ने राज्य में किसान संपर्क अभियान कार्यक्रम शुरू किया है? तो जम्मू कश्मीर में साथियों, जम्मू कश्मीर के कृषि उत्पादन विभाग के द्वारा किसान संपर्क अभियान कार्यक्रम की शुरुआत की गई है, ठीक है। और इस अभियान को जम्मू कश्मीर में पैंतीस सौ पैंसठ पंचायतों में शुरू किया गया है। प्रश्न संख्या 45, G twenty research and innovation initiative सभा सम्मेलन किस शहर में शुरू हुआ है? इसकी शुरुआत धर्मशाला में की गई है। G twenty research and innovation initiative सम्मेलन, इसकी शुरुआत जो है हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में शुरू की गई है। प्रश्न संख्या 46, केंद्र सरकार ने नमामि गंगे कार्यक्रम के तहत कितनी परियोजनाओं के लिए 638 करोड़ रुपए मंजूरी प्रदान किए हैं? तो इसके लिए कुल साथियों केंद्र सरकार में नमामि गंगे गंगे कार्यक्रम के लिए इस प्रोजेक्ट के तहत आठ परियोजनाओं के लिए 638 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है, मंजूर की गई है। प्रश्न संख्या 47, निम्नलिखित में से किसे नेपाल के द्वारा सेना के मानद जनरल के पद से सम्मानित किया गया है? यह सम्मान दिया गया है सेना प्रमुख एम एम नरवाने को, ठीक है, एम एम नरवाने को यह दिया गया है। भारतीय सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवाने को हाल ही में general of the Nepal army की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है। काठमांडू में एक विशेष समारोह में राष्ट्रपति के आधिकारिक निवास शीतल निवास में नेपाल की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने जनरल नरवाने को इस मानद उपाधि से सम्मानित किया है। प्रश्न संख्या 48, भारत व राज्य रिपोर्ट, भारत का वन राज्य रिपोर्ट 2021 है, उसके बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो साथियों इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में कुल वन और वृक्ष आवरण 2261 वर्ग किलोमीटर हो गई है। एक नंबर ऑप्शन गलत हो गया और पिछले वर्ष की तुलना में मैंग्रोव कवर 17 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। ऑप्शन नंबर दो जो है हमारे यहाँ से क्या हो जाएगा, सही आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर 49, भारत और यूके मुक्त व्यापार समझौते के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन इसमें से सही है? अब देखिए, पहला ऑप्शन है मुक्त व्यापार समझौते का मुख्य उद्देश्य 2030 तक भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच द्विपक्षीय व्यापार को दोगुना करना है। तो पहला यह स्टेटमेंट आपका सही है। ऑप्शन नंबर दो में कह रहा है, स्टेटमेंट नंबर दो में कि मुक्त व्यापार वार्ता का पहला दौर 17 जनवरी से शुरू हुआ। तो साथियों दोनों के दोनों ऑप्शन सही होंगे और आपका option number C correct answer हो जाएगा। प्रश्न संख्या 50, भारत ने 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा का नया लक्ष्य निर्धारित किया है। कितना निर्धारित किया गया है? तो इसके गद, इसके अंतर्गत जो है वह साढ़े चार सौ गीगावाट का लक्ष्य जो कि नवीकरणीय ऊर्जा से संबंधित है टारगेट रखा गया है 2030 तक। तो 50 का ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यह जो है लक्ष्य संयुक्त राष्ट्र जलवायु कार्यवाही शिखर सम्मेलन में पिछले साल सितंबर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसकी घोषणा की गई थी। प्रश्न संख्या इक्यावन, निम्न में कौन सा वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब निर्मित कर सकता है? देखिए वस्तु से बड़ा होना चाहिए और साथ ही साथ आभासी भी होना चाहिए, आभासी प्रतिबिंब। तो यह किसके द्वारा होता है? अवतल दर्पण के द्वारा। में उत्तल में क्या होता है? छोटा होता है। और यहाँ पे अगर क्या कह रहा है, बड़ा करना है ना, तो इसके लिए अवतल दर्पण का आ, होता है और इसमें आभासी प्रतिबिंब बढ़ता है और वस्तु से बड़ा बनता है। इसीलिए क्या करते हैं, सैलून में आप देखते होंगे हजाम में हजामत मनाने के लिए अवतल दर्पण का ही यूज किया जाता है। प्रश्न संख्या बावन, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता लगभग कितनी होती है? तो वहाँ पे 0.03% होती है। क्या चीज़? सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। इसकी, इसका जो है परसेंटेज है 0.03%। ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तिरपन, 53 नंबर प्रश्न कह रहा है कि अंकुरण के समय बीज का कौन सा भाग जड़ का निर्माण करता है? बीज का कौन सा भाग? तो यह है मूलांकुर। जब आप पेड़ में मान लेते हैं कि साथियों यह पेड़ है, ठीक है, कुछ इस पर लगा हुआ है और नीचे जो है, नीचे यही जो है यह क्या करता है, जड़ का निर्माण करता है। यह मूलांकुर यानी कि जिसमें से पौधा निकला और इसी, इसी में से न जड़ होता है एट लास्ट में, तो यही मूलांकुर है ना, अंकुरण के बाद यही मूलांकुर होता है, यानी कि जिस मूल में से अंकुर हुआ है तो यह आपका क्या हो जाएगा, मूलांकुर, और यही क्या करेगा, जड़ का निर्माण करेगा। प्रश्न संख्या 54, चौवन नंबर प्रश्न, रैम किस प्रकार की संग्रहण मेमोरी है? सबसे पहले रैम की बात करें तो इसका पूर्ण रूप होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी और यह जो है प्राइमरी मेमोरी है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 55, अष्टक नियम यानी कि लॉ ऑफ ऑक्टोवेस किसने प्रतिपादित किया था? ठीक है, इसको प्रतिपादित किया गया था अलेक्जेंडर न्यूलैंड्स के द्वारा।
इन्होंने 1856 में अष्टक का नियम के अष्टक के नियम का प्रतिपादन किया था न्यूलैंड्स ने। प्रश्न संख्या 56, किस कार्बनिक यौगिक के नाम में प्रत्यय अल जुड़ा होता है? किसके नाम में अल जुड़ा होता है प्रत्यय के रूप में? उपसर्ग पहले लगता है, आप जानते होंगे, हिंदी पढ़े होइएगा, हिंदी व्याकरण, तो उपसर्ग पहले पहले लगता है, है ना, और प्रत्यय प्रत्यय बाद में लगता है। तो आपसे प्रश्न में क्या कह रहा है कि किस कार्बनिक यौगिक के नाम में प्रत्यय यानी कि अल जुड़ा होता है, तो इसका संबंध होता है एल्डिहाइड से, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 57, सत्तावन नंबर प्रश्न, शरीर में तिल्ली कहाँ पाया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अमाशय में। शरीर में तिल्ली अमाशय में पाया जाता है। प्लीहा को तिल्ली भी कहते हैं और अंग्रेजी में साथियों स्प्लीन भी कहा जाता है, ठीक है। यानी कि लाल रक्त का, रक्त का क्या होता है, कब्रगाह होता है, है ना। इसको स्प्लीन को भी बोला जाता है, आरबीसी का कब्रगाह बोला जाता है, आरबीसी का कब्रगाह स्प्लीन को। आपसे प्रश्न में क्या पूछ रहा था, प्रश्न में पूछ रहा था कि शरीर में तिल्ली कहाँ पाया जाता है, स्प्लीन कहाँ पाया जाता है, तो साथियों यह पाया जाता है आमाशय में। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या अंठावन, 58 नंबर प्रश्न में कह रहा है कि प्रकाश के सात घटक रंगों में प्रकीर्णन की घटना की खोज 1666 में किसके द्वारा की गई थी? इसके जो, इसका जो खोज किया गया था प्रकाश के सात घटक का रंगों में प्रकीर्णन की घटना के आधार पर, तो इसका खोज किया था न्यूटन ने। अंठावन का ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर तरंग दैर्ध्य की बात करें तो लाल रंग का तरंग दैर्ध्य जो है सबसे ज़्यादा होता है, इसलिए आप देखते होइएगा कि सिग्नल में लाल रंग का यूज किया जाता है क्योंकि वह दूर से ही दिखाई दे देता है। तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होता है जिस कारण से वो फैलता नहीं है, प्रकीर्णन इसका कम होता है। बैंगनी रंग का प्रकीर्णन ज़्यादा होता है, ठीक है, यानी कि इसी, यही, इसी कारण से यह दूर से नहीं दिखाई पड़ता है, प्रकाश इसका फैल जाता है, ठीक है ना, तो यह क्या होता है, अधिक दूरी डिस्टेंस ट्रैवल नहीं कर पाता है। अगर पृथ्वी की अगर बात करें तो पृथ्वी से ऊपर आकाश की तरफ देखिएगा तो आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है, नीला दिखाई पड़ता है, क्योंकि उसका क्या होता है, प्रकीर्णन ज़्यादा होता है, फैलता है, इसी के कारण आकाश नीला दिखाई देता है, लेकिन नीला ऐसा है नहीं। प्रश्न संख्या 59, वह पोर्ट जो डिजिटल उपकरणों में और में से डेटा स्थानांतरण के लिए एक प्रोटोकॉल है, किस रूप में जाना जाता है? प्रश्न को एक बार फिर से पढ़ेंगे। वह पोर्ट जो डिजिटल उपकरणों में और में से है ना डेटा स्थानांतरण के लिए एक प्रोटोकॉल है, किस रूप में जाना जाता है? तो इसे यूएसबी पोर्ट कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका अगर फुल फॉर्म की बात करें तो देखिए यूनिवर्सल, यूनिवर्सल है ना, सीरियल सीरियल, सॉरी सीरीज हो गया, फिर से लिखते हैं यूनिवर्सल, यूनिवर्सल। इस पे साथियों लिखने में थोड़ा सा परेशानी होता है, चूँकि मेरे पास पैड पे नहीं लिखना है तो इसी स्क्रीन पर लिख रहे हैं, तो थोड़ा सा परेशानी होगा ही होगा। यूनिवर्सल सीरियल, सीरियल बस के नाम से इसे जाना जाता है। अभी मेरे पास इतने इक्विपमेंट नहीं है कि मैं आपको बेहतर से बेहतर क्वालिटी दे पाऊँ। कंटेंट मैं दूंगा, क्वालिटी मतलब लिखने के समय में हो सकता है पिक्चर का जो क्वालिटी है आपको वो थोड़ा सा एच डी टाइप का नहीं दिख रहा है, उतना ज़्यादा बेहतर नहीं मिल पा रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं, अभी कॉर्पोरेट करें, कुछ ही दिनों के बाद यह सारी समस्याएं भी आपकी दूर हो जाएगी। अगर मैं लिखूंगा भी वो भी आपको बेहतर से बेहतर तरीके से दिखाई देगा। तो इसके लिए थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करना है जो कि मैंने अभी नहीं किया है, उसके बाद यह सब बेहतर हो जाएगा। प्रश्न संख्या फिफ्टी एट, फिफ्टी एट नंबर सा, साथियों इसका आंसर तो हम लोगों ने अभी कर लिया था। फिफ्टी नाइन नंबर भी हो गया था यूएसबी। अब अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सिक्सटी, सीसा और टीन की मिश्रित धातु को क्या कहा जाता है? इसे साथियों सोल्डर के नाम से जानते हैं, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, दो तरह के सोल्डर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, दूसरे को हार्ड सोल्डर कहा जाता है, है ना, मिश्रित धातु को सॉफ्ट सोल्डर कहते हैं और दूसरे को हार्ड सोल्डर कहा जाता है। यह जो है तांबा और जस्ता का मिश्रण होता है, यानी कि मिश्र धातु होता है। इसे वर्तनी या चांदी का सोल्डर भी कहते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सिक्सटी वन, निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किया जाता है? तो आप जानते हैं बैरोमीटर का यूज, यूज जो है उपयोग वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किया जाता है। तो इकसठ का ऑप्शन नंबर डी सही आंसर बनेगा। ओडोमीटर की अगर बात करें तो ओडोमीटर क्या लगता है, वाहन में देखते हुए लगता है कितना दूरी ट्रेवल करता है, मीटर लगा रहता है वाहन में, तो यह क्या करता है, वाहन की दूरी जो है उसको मापने का काम करता है। चलिए थर्मामीटर से अगर बात करें तो टेम्परेचर मापते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बासठ, प्रत्येक वृक्क में यानी कि किडनी की बात कह रहा है, वृक्क में बड़ी संख्या में निस्पंदन इकाइयाँ हो जुड़ी होती है, उन्हें डैश कहा जाता है, तो इसे नेफ्रॉन कहा जाता है। ठीक है, जिसको साथियों हम लोग क्या कहते हैं, एक अन्य नाम से जानते हैं। देखिए वृक्काणु है, ठीक है ना, वृक्काणु, वृक्क का संबंध किडनी यानी इससे संबंधित है वृक्काणु। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तिरसठ, सिक्सटी थ्री नंबर, पेशी कोशिका में ऑक्सीजन की कमी होने पर पाइरुवेट विभाजित होकर डैश में परिवर्तित हो जाता है। तो विभाजित होता है और यह लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, पेशीय कोशिका में ऑक्सीजन की कमी होने पर पाइरुवेट विभाजित हो जाता है, टूटता है और लैक्टिक एसिड के ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है। प्रश्न संख्या सिक्सटी फोर, डैश फूड पॉइजनिंग होने की सबसे अधिक संभावना होती है किसके द्वारा? तो देखिए सूक्ष्मजीवों के द्वारा खराब किए गए भोजन को खाने से, यानी कि दूषित भोजन खाइएगा, बहुत दिन का बासी भोजन खाइएगा या इफेक्टेड जो, तो इससे क्या होगा, फूड पॉइजनिंग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से करेक्ट आंसर बन रहा है। प्रश्न संख्या पैंसठ, कोबोल का पूर्ण रूप क्या है? कोबोल का फुल फुल फॉर्म पूछा जा रहा है। इसका मतलब होता है साथियों कॉमन, ठीक है, common business oriented, common business oriented language. Common को एक सी ओ से कॉमन बना दिया है, है ना, बी से बिजनेस बना दिया है, है ना, और ओ से ओरिएंटेड और लैंग्वेज हो गया है। इस तरीके से इसका पूर्ण रूप है ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न संख्या सिक्सटी सिक्स, छियासठ नंबर प्रश्न में कह रहा है कि मिनी माता कन्वेंशन को किसी भारी धातु के उत्सर्जन पर ध्यान दिलाने के लिए 2013 में जापान में आयोजित किया गया था। जापान में क्या आयोजित किया गया था? तो इसका क्या होगा आंसर साथियों? ऑप्शन नंबर पारा, है ना। देखिए इस प्रश्न को एक बार फिर से पढ़िए। कह रहा है मिनी माता कन्वेंशन को किसी भारी धातु के उत्सर्जन पर ध्यान दिलाने के लिए 2013 में जापान में आयोजित किया गया था। तो जापान में आयोजित किया गया, क्या किया गया था? तो ये पारा नहीं आयोजित किया गया था, ठीक है ना, पारे पर मिनी माता सम्मेलन का आयोजन किया गया था, है ना। तो यहाँ पे पारा नहीं करेंगे इसमें, हालांकि ऑप्शन भी उसी तरीके से दिया हुआ है, पारे पर मिनी माता सम्मेलन का आयोजन किया गया था। ऐसे अगर लिखेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। पारे के पर जुड़ा हुआ मिनी माता, इसी के कारण मिनी माता रोग होता है, तो वह मिनी, मिनी माता सम्मेलन का आयोजन किया गया था। मिनी माता सम्मेलन जो कि पारे पर संबंधित मुद्दा था, तो ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या सड़सठ, निम्नलिखित में से कौन सी रसायन या गैस ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करने के लिए उत्तरदायी होती है? तो एक तो कार्बन डाइऑक्साइड होता है, दूसरा आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है और जलवाष्प। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या अड़सठ, कॉमर्शियल लॉन्च से पहले किसी कंप्यूटर या सॉफ्टवेयर का ट्रायल टेस्ट क्या कहते हैं? उसे बीटा परीक्षण कहा जाता है, ठीक है। बीटा परीक्षण से गुजरना पड़ता है। व्यावसायिक लॉन्च से पहले किसी कंप्यूटर का बीटा परीक्षण टेस्ट किया जाता है उसके कार्य से संबंधित फंक्शन की जांच करने के लिए। प्रश्न संख्या उनहत्तर, सिक्सटी नाइन, दुर्बल अम्ल और उसके लवण का विलयन क्या कहलाता है? उसे साथियों बफर विलयन के नाम से जानते हैं। ऐसा विलयन जो दुर्बल अम्ल या क्षार की साधारण मात्रा को अपनी प्रभावी अम्लता या क्षारकता में परिवर्तन परिवर्तन किए बिना अवशोषित कर लेता है, उसे बफर विलयन के नाम से जानते हैं।
उस वर्णक का नाम बताइए जिसकी वजह से पौधों का रंग हरा होता है। साथियों यह है क्लोरोफिल। यह क्या करता है? रंग प्रदान करता है। इसी के द्वारा क्या होता है? रंग प्रदान होता है। अलग अलग प्रकार का रंग इसी के द्वारा प्रदान होता है। क्लोरोफिल जो मौजूद होते हैं पौधे में वह क्या करता है? वर्णक होते हैं और इसके द्वारा जो उन्हें रंग प्रदान होता है। अलग अलग पौधे में अलग अलग कलर का रंग, जिसे फूल अलग दिखे दिखाई देंगे, ठीक है ना, अलग अलग फूल निकलते हैं इसी क्लोरोफिल के कारण। प्रश्न संख्या 71, थोड़ा सा जल्दी में है साथियों, चूँकि 100 प्लस हमारा टारगेट है और साथ ही साथ 100 प्लस आपको रीजनिंग भी सॉल्व किया जाएगा सेट में, तो बेहतरीन से यहाँ पे आपको तैयारी मिल जाएगी। वैसे आप अगर अभी तक इस चैनल से नहीं जुड़े हैं, पहली बार इस चैनल पर विजिट की है, तो इसे सब्सक्राइब करें और अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर करें और उन्हें भी बिहार एसएससी की तैयारी में इस PLATFORM के माध्यम से मदद मिल जाएगी। निम्नलिखित में से कौन सा देश यूरोपीय संघ का हिस्सा नहीं है? इसमें जो ऑप्शन है साथियों वह हंगरी, जर्मनी, ग्रीस, यह यूरोपीय संघ का हिस्सा है, जबकि अर्जेंटीना हिस्सा नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात करें अगर यूरोपीय संघ की तो यह कुल सत्ताईस सत्ताईस देशों का समूह है। सत्ताईस देशों का यह समूह है। सत्ताईस देशों का यह समूह है। प्रश्न संख्या 72, निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर है? सबसे बड़ा ग्लेशियर जो है वह आपका लैम्बर्ट फिशर ग्लेशियर है, ऑप्शन नंबर बी, जो कि कहाँ है? अंटार्कटिका में स्थित है। अंटार्कटिका में स्थित है, अंटार्कटिका में यह स्थित है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। ग्लेशियर जो है वह उसी के माध्यम से पृथ्वी पर मीठे पानी का सबसे बड़ा स्रोत उत्पन्न हो पाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर होगा। प्रश्न संख्या 73, इनमें से कौन सा एंड्रॉयड मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम का संस्करण नहीं है? देखिए लॉलीपॉप, पाई और मार्शलो यह एंड्रॉयड मोबाइल का ऑपरेटिंग सिस्टम का संस्करण है, यानी कि वर्जन है, लेकिन कैंडी बीन इससे संबंधित नहीं है। ठीक है, Candy Bean Android mobile operating system नहीं है। प्रश्न संख्या 74, श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह इनमें से किस स्थान पर स्थित है? यह साथियों कोलकाता में है। ठीक है, पश्चिम बंगाल के लोगों की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए 12 जनवरी 12 जनवरी 2020 को कोलकाता पोर्ट के एक समारोह में एक घोषणा की गई कि जिसमें कोलकाता पोर्ट का नाम डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर रख रख दिया जाएगा और ऐसा कर दिया गया। प्रश्न संख्या 75, मार्च 2021 में अपने बांग्लादेश दौरे के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इनमें से किस गतिविधियों में भाग लिया था? उनके द्वारा जब बांग्लादेश का दौरा किया गया था तो उन्होंने बांग्लादेश के 50वें स्वतंत्रता दिवस समारोह में हिस्सा लिया था।
बांग्लादेश के पचासवें स्वतंत्रता दिवस समारोह में उन्होंने हिस्सा लिया था। 26 मार्च 1971 को, 26 मार्च 1971 को साथियों बांग्लादेश की स्वतंत्रता की घोषणा हुई थी, स्वतंत्र हुआ था। और पीएम मोदी 26 मार्च 2021 को बांग्लादेश की राजधानी ढाका पहुंचे। वहां यह बांग्लादेश की पचासवीं स्वतंत्रता के वर्षगांठ कार्यक्रम में सम्मिलित हुए। क्यों, किसके साथ? शेख मुजीबुर रहमान के जयंती के कार्यक्रम में भी वह शामिल हुए। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 76, निम्नलिखित में से कौन सा सिडबी का पूर्ण रूप है? साथियों small industry development bank of India के नाम से जाना जाता है। अब देखिए यह ऑप्शन किस में है, ऑप्शन नंबर सी में साथियों small industry development bank of India, option number C हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिडबी की अगर बात करें तो इसका हेडक्वार्टर, हेडक्वार्टर जो है वह लखनऊ में है। इसका प्रमुख कार्य की बात करें तो यह क्या है, आप समझ रहे हैं कि स्मॉल इंडस्ट्री, इंडस्ट्री मतलब उद्योग है, उसको क्या करता है, फाइनेंशियल सुविधा प्रदान करता है। स्मॉल इंडस्ट्री छोटे और मध्यम उद्योग है उनको क्या करता है, फाइनेंशियल सुविधा प्रदान करता है। प्रश्न संख्या 77, गोवा को पुर्तगाल से स्वतंत्रता किस वर्ष प्राप्त हुई थी? यानी गोवा पुर्तगालियों से कब स्वतंत्र हुआ था? तो साथियों 1961 में यह गोवा जो है पुर्तगालियों के आ, क्या कहते हैं कब्जा से मुक्त हुआ था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 78, महाकालेश्वर मंदिर इनमें से किस शहर में स्थित है? तो यह आपका उज्जैन में पड़ता है। महाकालेश्वर मंदिर मध्य प्रदेश के, मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थित है। मध्य प्रदेश के उज्जैन में यह स्थित है। प्रश्न संख्या 79, निम्नलिखित में से किसे मुख्य भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरुष 2021 श्रेणी के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? यह पुरस्कार साथियों इरफान खान को मिला। ठीक है, इरफान खान को 2021 का फिल्मफेयर पुरस्कार प्रदान किया गया। प्रश्न संख्या 80, भारतीय पशु कल्याण परिषद की स्थापना किस वर्ष की गई थी? भारतीय पशु कृषि कल्याण परिषद की स्थापना साथियों उन्नीस सौ बासठ में की गई थी। प्रश्न संख्या 81, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा इनमें से किस शहर में स्थित है? तो यह आपको फतेहपुर सीकरी में स्थित है। सलीम चिश्ती भारत में मुगल साम्राज्य के दौरान चिश्तिया संप्रदाय के सूफी संत थे और इनका मकबरा जो है वह फतेहपुर सीकरी में स्थित है। प्रश्न संख्या 82, उस विकल्प का चयन करें जिसमें दी गई घटनाओं को सही कालानुक्रमिक क्रम में दर्शाया गया है, तो उसको हमें फाइंड करना है। अब देखिए 82 की अगर बात करें तो देखिए पहला ऑप्शन है असहयोग आंदोलन। तो असहयोग आंदोलन साथियों 1920 में प्रारंभ हुआ था। उसके बाद नमक सत्याग्रह जो दांडी मार्च है, तो यह साथियों नमक सत्याग्रह दांडी मार्च 1930 को हुआ था, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान, है ना। तो यह हो गया था। फिर आपका है तीसरा में भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, तो यह आपका, अ, 1942 में हुआ था। और उसके यहाँ पे चौथे नंबर में अगर देखेंगे तो महात्मा गांधी की दक्षिण अफ्रीका से वापसी है। तो यह, अ, वापसी महात्मा गांधी की कब हुई थी? अ, दक्षिण अफ्रीका से वापसी उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पंद्रह में हुई थी, 1915 में। तो सबसे पहले कौन सा काम हुआ था? चौथा नंबर महात्मा गांधी की दक्षिण अफ्रीका से वापसी, तो चौथा नंबर पहले आएगा। फिर 15 के बाद क्या आ गया? 20, यानी कि, अ, 20 किसका हो गया? असहयोग आंदोलन, यानी कि 1। फिर यह हो गया, यह हो गया। अब कौन बचा? 30, 30 यानी कि ऑप्शन नंबर 2, तो 4 1 के बाद ऑप्शन नंबर 2, और फिर यहाँ पे तीसरा रह गया, है ना, तो तीसरा हो गया। तो इस तरीके का ऑप्शन है 4 1 2 3, ऑप्शन नंबर बी साथियों हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 83, निम्नलिखित में से किस देश की लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई सरकार को फरवरी 2021 में एक सैन्य तख्ता पलट के द्वारा हटा दिया गया? तो यह साथियों हुआ था यह घटना म्यांमार में, है ना। इसमें लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई सरकार को हटा दिया गया था, वहाँ के सैनिकों के द्वारा तख्ता पलट हो गया था। 83 का ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर बन जाएगा। प्रश्न संख्या 84, चौरासी नंबर प्रश्न में क्या कह रहा है? चौरासी नंबर प्रश्न में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन आई सी ए एन एन का सही रूप है, यानी कि पूर्ण रूप, फुल फॉर्म क्या है? तो इसका पूर्ण रूप है the internet corporation for assigned names and numbers, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ से हमारा करेक्ट आंसर बन रहा है। प्रश्न संख्या पचास, सॉरी एटी फाइव, गोल्ड कोस्ट नामक शहर जहां 2018 के राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया गया था और इनमें से किस देश में स्थित है? तो यह कहाँ पे स्थित है? ऑस्ट्रेलिया में। गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया राज्य क्वींसलैंड में स्थित है। यह क्वींसलैंड में स्थित है, क्वींसलैंड में स्थित एक शहर है। और गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया का छठा सबसे बड़ा शहर है, ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा गैर राजधानी शहर है। गोल्ड कोस्ट 2018 राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी की गई थी इसी गोल्ड कोस्ट के द्वारा। साथियों इस तरीके से सेट नंबर आपका 19 कंप्लीट हुआ। आप इस सेट को कंप्लीट करेंगे और जहां भी आपको साथियों एरर नजर आएगा, एरर यानी कि मिस्टेक है ना, मिस्टेक नजर आएगा, आप कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर के साथ।
आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में सेट नंबर ट्वेंटी के साथ, और इस ट्वेंटी सेट को कंप्लीट करने के बाद आरबीडी का सेट आपका हो जाएगा कंप्लीट जीके और जीएस के लिहाज से, जीके और जीएस के लिहाज से। उसके बाद जब हम लोग सारे जीके और जीएस को कंप्लीट करेंगे तो फिर सभी सेट का हम लोग रीजनिंग कंप्लीट करेंगे। चूँकि हम लोगों का रीजनिंग का लक्ष्य है फिफ्टी में साथियों फोर्टी एट के आसपास लाना ही पड़ेगा, चूँकि एक सौ दस हम लोगों का टारगेट है, एक सौ दस क्वेश्चन को सही करना टारगेट है। तो आप लोगों का इस चैनल से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहे इस चैनल के साथ, वीडियो को कंप्लीट देखें, अपने साथियों के साथ इसे शेयर करें और सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करना नहीं भूलें। धन्यवाद बहुत बहुत आप लोगों का।